तो फाइनली आज 25 फरवरी 2023 को Reet का जो एग्ज़ाम हुआ है उसकी answer key जारी कर रहा हूँ। और ये answer key आपको अभी यूट्यूब पे बहुत सारी answer key मिल गई होगी, लेकिन ये answer key थोड़ा टाइम लगा है, लेकिन खूब इसका एनालिसिस करके इसकी पूरी कोशिश की गई है कि इसके सारे के सारे जितने भी क्वेश्चन है वो आपको 100% सही मिले। ये हमारी कोशिश रही है, लेकिन जो ऑफिशियल answer key आएगी उसके साथ थोड़े बहुत एक दो क्वेश्चन ऊपर नीचे हो सकते हैं, बाकी यह answer key 100% बिल्कुल सही है। तो चलो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से कौन सी राजस्थान में वनों के प्रशासनिक वर्गीकरण की श्रेणी नहीं है? तो वह श्रेणी कौन सी नहीं है? अनारक्षित वन है, वो श्रेणी नहीं है। दूसरा क्वेश्चन है, चित्तौड़गढ़ के किले में त्रिभुवन नारायण मंदिर का निर्माता कौन थे? तो इसके जो निर्माता थे वो थे भोज परमार। तीसरा क्वेश्चन, राजस्थानी लोक साहित्य री दीठशु हरजस काई है? ये एक राजस्थानी लोकगीत है हरजस, जो दुख इसमें गाया जाता है। चंबल बेसिन की खंड भूमि को कहा जाता है, तो चंबल भूमि की जो खंड भूमि है उसको अवनालिकाएं कहते हैं। और चंबल नदी सर्वाधिक अवनालिकाएं अपरदन जो करती है वो क्षेत्र है सवाई माधोपुर। पांचवा क्वेश्चन है, राजस्थानी में राम कथा के आधार पर रामायण सिरेनाउसु आख्यान काव्य कौन लिखियो? तो ये जो लिखा था वह मेहोजी गोदारा ने लिखा था। छठा क्वेश्चन है, राजस्थान में वालर कृषि का प्रकार है, तो कौन सी कृषि है? स्थानांतरित कृषि। स्थानांतरित कृषि का ही दूसरा नाम क्या है? वालर कृषि। सातवां क्वेश्चन है, भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? तो 1972 में लागू हुआ था, सभी को पता है। और 1992 में जो हाथियों पर प्रतिबंध लगाया था कि इनका संरक्षण किया जाए। आठवां क्वेश्चन है, रामस्वरूप किसान से कहानी संग्रहण है, तो रामस्वरूप किसान की कहानी जो संग्रहित है वो है धान कथावा। और जो आपको बता दो कि रामस्वरूप किसान है वो हमारे पड़ोसी है, हमसे थोड़ी सी दूर लगभग परलिका गांव से बिलोंग करते हैं, ये हमसे लगभग तीस किलोमीटर दूर है। नौवां क्वेश्चन है, जहांगीर ने मुगल बादशाह बनने के बाद में किस राजपूत शासन शासक के मनसब को कम कर दिया था? तो वो थे मान सिंह। निम्नलिखित में से कौन सा फड़ वाचन से संबंधित नहीं संबंधित है? तो पता है लगभग भोंपे फड़ वाचन करते हैं, कालबेलिया डांस डांस करते हैं, बंजारे भी अपने एक अलग कल्चर है, सरगड़े भी एक अलग कल्चर है। भोंपे है वो लगभग जैसे रामदेव जी के फड़ का वाचन करते हैं, अलग अलग लोक देवताओं के फड़ का वाचन करते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी राजस्थान की लोकनाट्य शैली नहीं है? तो वो कौन सी नहीं है? ढाडी नहीं है, बाकी सवांग है, रम्मत है, ख्याल है।
बारहवां क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार एक व्यक्ति जिसकी आयु सात वर्ष या अधिक है तथा वह किसी भाषा के समझने के साथ पढ़ व लिख सकता है, वह साक्षर कहलाता, वह कहलाता है, क्या कहलाता है? साक्षर कहलाता है। ये साक्षरता की एक 2011 जनगणना में परिभाषा दी गई थी कि साक्षर कौन है। तेरहवां क्वेश्चन है, जसनाथी संप्रदाय रे प्रधान पीठ ठिकाने है, मतलब प्रधान पीठ कहाँ पे है? तो सभी को पता है कतरिया सर बीकानेर में स्थित है। मुकाम तालुआ बिश्नोई पंथ की महत्वपूर्ण पीठ है वहां पर। चौदहवां क्वेश्चन है, 1938 में करौली राज्य प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? तो त्रिलोकचंद माथुर ने स्थापना की थी। पंद्रहवां क्वेश्चन है, मुकुंदरा की पहाड़ियाँ कौन से जिले में विस्तृत है, फैली हुई है? तो मुकुंदरा की पहाड़ियाँ हमने पढ़ा है कि ये जो झुंझुनू, झालावाड़, कोटा, बूंदी साइड में क्षेत्र में फैली हुई है, तो इसमें कोटा, बूंदी, झालावाड़, हाड़ौती क्षेत्र आ जाती है, लेकिन इसमें बूंदी का कहीं पर भी वर्णन नहीं है, तो सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा झालावाड़ और कोटा। सोलहवां क्वेश्चन है, ट्रेंच कमीशन किस आंदोलन से संबंधित थे? तो ट्रेंच कमीशन है वो बेंगू किसान आंदोलन से संबंधित थे। इसके आपको मैंने शॉर्ट ट्रिक भी बताई थी कि ट्रेंच के ऊपर छोटी सी बिंदी है, वैसे कौन से किसान आंदोलन में छोटी सी बिंदी आती है? बेंगू में, बेंगू गु के ऊपर एक छोटी सी बिंदी आती है। ये शॉर्ट ट्रिक मैंने आपके पीछे वाली वीडियो में बताई थी जब आपको ये किसान आंदोलन करवाए थे। सत्रहवां क्वेश्चन है, अरावली श्रृंखला का उच्चतम शिखर कौन सा है? सभी जानते हैं गुरु शिखर। गुरु से जरा अचल रखता है भैराज बाबा। ये शॉर्टकट है। अरावली श्रृंखला के जितने भी पहाड़ियां हैं उनका क्रम सबसे ज्यादा गुरु शिखर, गुरु से जरगा, इस प्रकार से शॉर्ट ट्रिक बताई थी। अठारहवां क्वेश्चन, इसके बाद में अठारहवां क्वेश्चन करवाते हैं आपको। अठारहवां क्वेश्चन है, चंद्रभागा पशु मेला कहाँ लगता है? तो कहाँ पे लगता है? झालरा पाटन में। उन्नीसवां क्वेश्चन है, बीसलदेव रासो किन बात रो व्याख्या है? तो किसका है? प्रेम काव्य से संबंधित है। विग्रहराज चतुर्थ ने लिखी, विग्रहराज चतुर्थ थे, उन्होंने ये बीसलदेव रासे रासो लिखी थी। बीसवां क्वेश्चन है, कजली तीज का त्योहार कहाँ मनाया जाता है? तो कजली तीज का जो त्योहार है वो बूंदी में मनाया जाता है। इक्कीसवां क्वेश्चन है, भारत गौरव रेल का मुख्य उद्देश्य है? तो भारत गौरव रेल का जो मुख्य उद्देश्य है वो क्या है? राजाओं और उनके शाही स्थानों के बीच बीते हुए युग को पुनः दर्शाने के लिए भारत गौरव रेल को शुरू किया गया था। बाईसवां क्वेश्चन है, मानहेरा टिब्बा का, मानहेरा टिब्बा खालिस्तान का प्रमुख खनन क्षेत्र है। तो यहाँ पर मानहेरा जो टिब्बा है जैसलमेर में है और यहाँ पर प्राकृतिक गैस का खनन किया जाता है। तेईसवां क्वेश्चन है, महिला चित्रकारों कमला एवं इलायची के नाम किस चित्रकला शैली से संबंधित है? तो कौन सी है? नाथ द्वारा।
चौबीसवां क्वेश्चन है, ये नाथ द्वारा वाला भी मैंने एक शॉर्ट वीडियो लगाया था, उसमें से क्वेश्चन आया है। चौबीसवां क्वेश्चन है, कृष्णा कुमारी किस राज्य की राजकुमारी थी जिसके विवाह के विवाद ने राजपूतों में राजनीतिक उथल पुथल उत्पन्न कर दी थी? तो वो थी उदयपुर की रहने वाली। पच्चीसवां क्वेश्चन है, कुंभलगढ़ तथा गोकुंदा के मध्य की उच्च भूमि कहलाती है। बहुत बार क्वेश्चन ये रिपीट हुआ है, तो आंसर बी हो जाएगा बोराट। छब्बीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस लोक देवता को जाहर पीर के रूप में जाना जाता है या पूजा की जाती है? तो कौन से हैं? गोगा जी, गोगा मेड़ी। ये भी हमारे नज़दीक में पड़ता है, हनुमानगढ़ में है, नोहर तहसील में है। सताईसवां क्वेश्चन है, कुंभलगढ़ दुर्ग का मुख्य शिल्पी कौन था? तो कौन था? मंडन था। ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में आया है। ज़्यादातर इसके जो क्वेश्चन है वो ऊपर ऊपर से उठाए गए हैं, कोई डीपली क्वेश्चन नहीं आया है और लगभग एग्जाम में रिपीट हुए हैं। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, आदिकालीन धारण शैली रा रचनाकार नहीं है। कौन नहीं है? वज्रसेन सूरी नहीं है, बाकी तीनों है। उनतीसवां क्वेश्चन है, हाड़ौती बोली मुख्य रूप से किस ठिकाने पे बोली जाती है? तो वो ठिकाना कौन सा है? कोटा और बूंदी में। हाड़ौती से तो कोटा बूंदी झालावाड़ है, पता है, तो उसमें कोटा बूंदी झालावाड़ नहीं दिया हुआ, तो ऑप्शन सी हो जाएगा कोटा बूंदी। तीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान का तेरापंथी संप्रदाय निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो कौन सा है? जैन धर्म से संबंधित है। जैन धर्म के काफी तीर्थकर हुए थे, हमने पढ़ा है। इकतीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पश्चिमी राजस्थान में पाई जाने वाली एक घास नहीं है? तो पश्चिमी राजस्थान में सेवण पाई जाती है, धामण पाई जाती है, कराड़ पाई जाती है, लेकिन सालर है ये नहीं पाई जाती है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी सालर। बत्तीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? सुंडा माता मंदिर रोपवे जालोर में है, बिल्कुल सही है। मन मनसापूर्णा करणी माता मंदिर रोपवे उदयपुर में, बिल्कुल सही है। करणी माता का मंदिर है वो देशनोक बीकानेर में है। सी क्वेश्चन, बालाजी रोपवे कहाँ पर है? सामोद जयपुर में, बिल्कुल सही है। सावित्री माता मंदिर रोपवे सिरोही, ये आंसर गलत है, तो अपना डी आंसर हो जाएगा। सावित्री माता मंदिर रोपवे सिरोही वाला आंसर गलत है, सु, सुमेलित नहीं है। तैतीसवां क्वेश्चन है, कथेतर गद्यरी पोदी ओठूरी अख्यातारा रचनाकार कौन है? नेम नारायण जोशी। चौंतीसवां क्वेश्चन देखते हैं आगे, मरु राष्ट्रीय उद्यान किस खेलों में अवस्थित है?
किस खेल सब यहाँ गलत यूज में लिया, जिले से संबंधित होना चाहिए। तो मरु राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे स्थित है? सबको पता है, जैसलमेर में स्थित है। पैंतीसवां क्वेश्चन है, बेली कृष्णन रुक्मणी का रचनाकार कौन है? पृथ्वीराज राठौड़ है। ये क्वेश्चन भी बहुत बार आ चुका है। आप में सु इनमें से कौन सी बोली राजस्थान में नहीं बोली जाती है? तो कौन सी बोली? हाड़ौती बोली जाती है, वागड़ी बोली जाती है, मेवाती अलवर अलवर और भरतपुर क्षेत्र में बोली जाती है, हाड़ौती कोटा बूंदी झालावाड़ में बोली जाती है, वागड़ी जैसे हमने राजस्थान में लगभग भाषा वागड़ी बोला जाती है, पश्चिमी राजस्थान हो गया, मध्य राजस्थान हो गया। अवधी भाषा है वो राजस्थान में नहीं बोली जाती है। सैंतीसवां क्वेश्चन है, काली मृदा जानी जाती है, बहुत बार हमने पढ़ा है काली मृदा को रंगूर मृदा भी कहते हैं। अड़तीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान के किस संभाग में सर्वाधिक मक्का उत्पादन होता है? तो वो कौन सा संभाग है? उदयपुर संभाग है। इसका आंसर हो जाएगा डी। उनचालीसवां क्वेश्चन है, कला प्रेमी सावंत सिंह किस प्रांत के शासक थे? तो कौन से प्रांत के थे? किशनगढ़। इसका आंसर हो जाएगा बी, किशनगढ़। चालीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य वन नीति लागू कब की गई थी? तो कब की गई थी? 2010 में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इकतालीसवां क्वेश्चन है, स्त्रियां बोरला आभूषण शरीर के किस भाग में पहनती है? तो बोरला कहाँ पे पहनती है? सिर के ऊपर पहनती है, जिसे हम मारवाड़ी भाषा में बोरिया भी बोलते हैं। बत्तीसवां क्वेश्चन है, बयालीसवां क्वेश्चन है, बनास नदी का उद्गम है कहाँ पे होता है? हम जानते हैं राजसमंद से खमनोर की पहाड़ियों से बनास नदी का उद्गम होता है। तियालीसवां क्वेश्चन है, बरखान। बरखान क्या है? ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, जिन्होंने राजस्थान जी की शुरुआत की है उसको भी आता होगा। तो बरखान क्या है? ये एक रेत के टिले हैं। तो ए आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा। चौवालीसवां क्वेश्चन है, रखड़ी और टोटी खालिस्तान है, क्या है? महिलाओं के गहने हैं, पुरुषों के वस्त्र है, स्वदेशी जूते हैं या साफा के प्रकार है? तो रखड़ी और टोटे महिलाओं के गहने हैं। रखड़ी सर पे बांधी जाती है और टोटे है वो कान में पहने जाते हैं। पैंतालीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस सभ्यता को धूलकोट कहते हैं? कौन सी सभ्यता को कहते हैं धूलकोट? आहड़ सभ्यता को, जो उदयपुर की जो आहड़ सभ्यता थी उस सभ्यता को धूलकोट भी कहते हैं। छियालीसवां क्वेश्चन है, मेजा बांध बनाया जाता है कौन सी नदी पे? कोठारी नदी पे बनाया जाता है। तो इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। सैंतालीसवां क्वेश्चन है, कंवर सेन द्वारा राजस्थान नहर की शुरुआत की गई थी, कौन से वर्ष में की गई थी? तो 1948 में इसकी स्थापना की गई थी। राइट आंसर बी हो जाएगा। अड़तालीसवां क्वेश्चन है, गणेश्वर खालिस्तान संस्कृति का महत्वपूर्ण स्थल है, मतलब गणेश्वर सभ्यता में महत्वपूर्ण स्थल कौन सा है, कौन सी महत्वपूर्ण वहां पर काल से संबंधित है? वहां पर सबसे पहले तांबा पाया गया था कि लोहा पाया गया था कि पाषाण है, पत्थर पाए गए थे। तो गणेश्वर सभ्यता हमने पढ़ा है, एक ताम्र युगीन सभ्यता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए।
बीकानेर के निकट संबे रायल को किस लोक देवता ने अपना कर्मस्थल बनाया था? तो वो कौन सा है? जाम्भोजी। पचासवां क्वेश्चन है, मारवाड़ की पन्ना धाय किसे कहा जाता है? गोरा धाय। राइट आंसर ए, गोरा धाय को मारवाड़ की पन्ना धाय कहा जाता है। इक्यावनवा क्वेश्चन है, राजस्थान में प्रथम जेंडर बजट किस वर्ष में प्रस्तुत किया गया था? तो 2012-13 के अंदर राजस्थान में प्रथम जेंडर बजट प्रस्तुत किया गया था। इसका आंसर हो जाएगा राइट ए आंसर। बावनवा क्वेश्चन हम देखते हैं, राजस्थान में पुरातत्व एवं संग्रहालय विभाग का गठन कब हुआ था? तो गठन कब हुआ था? 1950 में हुआ था। राइट आंसर बी हो जाएगा। तिरपनवा क्वेश्चन है, शैक्षणिक अनुप्रयोग में विषय वस्तु किस प्रकार की होनी चाहिए? तो किस प्रकार की होनी चाहिए? सरल से जटिल होनी चाहिए। सबसे पहले सरल हो, फिर धीरे धीरे कठिन करते जाएं। तो राइट आंसर ए हो जाएगा। चौपनवा क्वेश्चन है, राजस्थान के कितने जिले सीमा क्षेत्र विकास कार्यक्रम के अंतर्गत आते हैं? तो कितने जिले आते हैं? चार जिले। राइट आंसर हो जाएगा ए। पचपनवा क्वेश्चन है, ऐसे बालक जो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति अथवा सामाजिक व शैक्षणिक पिछड़े वर्ग से संबंधित है, उन्हें परिभाषित किया गया है। तो कौन से क्षेत्र है वो? डी हो जाएगा, अलाभित या असुविधाग्रस्त समूह में विभाजित किया गया है। पचपनवा क्वेश्चन हो जाएगा। छप्पनवा क्वेश्चन है, राज्य के युवाओं को रोजगार प्रदान करने के प्रयास में राजस्थान सरकार द्वारा आयोजित मेगा जॉब मेला 4 और 5 जनवरी 2023 को खालिस्तान में आयोजित किया गया था। कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो वो आयोजित किया गया था उदयपुर में। राइट आंसर भी हो जाएगा। सतावनवा क्वेश्चन है, राजस्थान के खिलाड़ी धनंजय दर्जी जो हाल ही में खबरों में आए हुए थे, किस खेल से संबंधित है? तो धनंजय दर्जी है वो फुटबॉल खेल से संबंधित है। ये करंट का क्वेश्चन है। अठावनवा क्वेश्चन है, सरसों अनुसंधान निदेशालय कहाँ पर स्थित है? सभी को पता है, राइट आंसर डी हो जाएगा, भरतपुर में। राजस्थान में सर्वाधिक सरसों भी भरतपुर में होती है, तो अनुसंधान केंद्र कहाँ पर होगा? भरतपुर में ही होगा। उनसठवां क्वेश्चन है, एशिया का सबसे बड़ा कृषि फोरम राजस्थान के निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में आया है। तो एशिया का सबसे बड़ा कृषि फोरम राजस्थान में कहाँ पे है? सूरतगढ़ गंगानगर में। राइट आंसर हो जाएगा सी। साठवां क्वेश्चन है, समर, समग्र शिक्षा अधिनियम के अंतर्गत खंड स्तर का सर्वोच्च पदाधिकारी कौन होता है? तो कौन होता है? समग्र शिक्षा समसा है, तो उसका जो खंड स्तर का मतलब ब्लॉक स्तर का, तहसील स्तर का सबसे बड़ा अधिकारी है वो कौन सा होता है? सीबीओ होता है। सीबीओ पोस्ट अभी नई जनरेट की गई है, पहले ब्लॉक स्तर पे कोई अधिकारी नहीं होता था, तो पहले जिला स्तर पे अधिकारी होता था, उसका नाम होता था डीओ। इसके बाद में सीबीओ बना दिया गया जब से समसा लागू किया गया है।
इकसठवां क्वेश्चन है, दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन ग्लेशियर पर तैनात होने वाले प्रथम महिला अधिकारी कौन बनी है? एक महिला अधिकारी बनी है जो सियाचिन, जो भारत का सबसे ठंडा स्थान है, जो सबसे ऊंचाई पर स्थित ग्लेशियर है, वहाँ पर महिला अधिकारी को प्रथम महिला अधिकारी वहाँ पर नियुक्त हुई है जो राजस्थान की है। उसका नाम क्या है? उसका नाम है कैप्टन शिवा चौहान। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बासठवां क्वेश्चन है, हाल ही में सुर्खियों में रहा बाबा मगरा द्वीप उदयपुर की किस जेल में स्थित है? तो कौन सी जेल में स्थित है? बाबा मगरा द्वीप है वो जयसमंद जेल में उदयपुर में स्थित है। आगे हम तिरसठवां क्वेश्चन देखते हैं, दिसंबर 2022 में किसे global youth human rights champion award दिया गया था? तो किसे दिया गया था? डॉक्टर कृति भारती को दिया गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। चौसठवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से राजस्थान के किस खेल के खिलाड़ियों को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है? तो कौन से खिलाड़ी हैं वो? निशानेबाजी के जो खिलाड़ी हैं उनको पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है। पैंसठवां क्वेश्चन है, विद्यालय प्रबंधन समिति एसएमसी के कुल सदस्यों में से कम से कम कितने सदस्य माता-पिता या अभिभावक में से होने जरूरी है? तो कितने होने चाहिए? 75% होने चाहिए, मतलब कि तीन बटे चार भाग है कुल सदस्यों में से एसएमसी के जो एसएमसी में बच्चों के माता-पिता और उनके माता-पिता या अभिभावक होने चाहिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, तीन बटे चार। छियासठवां क्वेश्चन है, राजस्थान में मिशन निर्यातक बनो को कब आरंभ किया गया था? तो 29 जुलाई 2021 को आरंभ किया गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। सड़सठवां क्वेश्चन है, जोधपुर में राष्ट्रीय पादप अनुसंधान संस्थान ब्यूरो का प्रादेशिक केंद्र कब स्थापित किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ए, 1965 के अंदर। अड़सठवां जो क्वेश्चन है वो है, सांस्कृतिक संस्थान भारतीय लोक कला मंडल कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है? उदयपुर में स्थित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, उदयपुर। उनसठवां क्वेश्चन है, टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 में अवनी लेखरा द्वारा पदक जीते गए। तो अवनी लेखरा ने दो पदक जीते थे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। सत्रहवां क्वेश्चन है, राजीव गांधी डिजिटल योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? तो 2013-14 में शुरू की गई थी, तो राइट आंसर हो जाएगा बी। इकहत्तरवां क्वेश्चन है, प्रख्यात धार्मिक स्थल अंबिका माता का मंदिर कौन से जिले में स्थित है? तो अंबिका माता का मंदिर हमें पता है कहाँ पर स्थित है, उदयपुर में स्थित है। राइट आंसर हो जाएगा ए। बहत्तरवां क्वेश्चन है, ऑस्ट्रो हिंद 22 का आयोजन स्थल था, कहाँ पर हुआ था आयोजन? महाजन फील्ड फायरिंग रेंज जो बीकानेर में स्थित है वहां पर ऑस्ट्रो हिंद 22 का युद्ध अभ्यास है उसका आयोजन किया गया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। तिहत्तरवां क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य का आधिकारिक नृत्य कौन सा है? तो सभी को पता है घूमर राजस्थान का आधिकारिक नृत्य है।
चौहत्तरवां क्वेश्चन है, राजस्थान के अर्जुन लाल जाट ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में किस स्पर्धा में भाग लिया था? तो किसमें भाग लिया था? नौकायान के अंदर इन्होंने अर्जुन लाल जाट ने भाग लिया था। पिचहत्तरवां क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनना है, अधिगम क्या है? सक्रिय प्रक्रिया है, सक्रिय और निष्क्रिय प्रक्रिया, निष्क्रिय प्रक्रिया, शांत प्रक्रिया। अधिगम क्या सीखना है, एक सक्रिय प्रक्रिया, बच्चा सीखता रहता है, अधिगम प्राप्त करता रहता है। तो इसमें निष्क्रिय का तो कोई प्रश्न नहीं उठता, निष्क्रिय प्रक्रिया ये भी नहीं होता, शांत भी नहीं होता, बच्चा चंचल होता है, सक्रिय रहता है, तभी वो अधिगम प्राप्त करता है, सीखता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। छिहत्तरवां क्वेश्चन देखते हैं, राजीव गांधी फिटनेस डिजिटल संस्थान कहाँ स्थापित किया जा रहा है? तो कहाँ पे स्थापित किया जा रहा है? जोधपुर में। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। सतहत्तरवां क्वेश्चन है, राजस्थान आरटीई अधिनियम में कितने भाग एवं कितनी धाराएं हैं? तो कितने भाग है? दस भाग और उनतीस धाराएं हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। अठहत्तरवां क्वेश्चन है, भारत का प्रथम डिजिटल आर्काइव राजस्थान में किस स्थान पर स्थित है? तो किस स्थान पर स्थित है? बीकानेर में स्थित है। राइट आंसर हो जाएगा ए। उन्यासीवां क्वेश्चन है, निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 किस आयु वर्ग के बालकों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा को सुनिश्चित करता है? तो 6 से 14 वर्ष के बालक है उनके लिए जो बाल शिक्षा अधिनियम 2009 है वो लागू होता है कि 6 से 14 साल के बच्चों के लिए अनिवार्य शिक्षा जरूरी है। तो राइट आंसर हो जाएगा बी। अस्सीवां क्वेश्चन है, जल जीवन मिशन सरकार का एक महत्वपूर्ण कार्यक्रम है जिसका उद्देश्य हर ग्रामीण घर में हर ग्रामीण घर में तक घर घर तक नल का पानी उपलब्ध करवाना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। 2024 में जल जीवन मिशन राजस्थान सरकार का महत्वपूर्ण कार्यक्रम रहा है कि हर घर में पानी को पहुंचाना है 2024 में। इक्यासीवां क्वेश्चन है, अजय सिंह शेखावत किससे संबंधित है? तो अजय सिंह शेखावत हमने पढ़ा है भारतोलन में संबंधित है, वेट लिफ्टिंग से संबंधित है। बयासीवां क्वेश्चन है, दृश्य श्रव्य सामग्री का प्रयोग करते हुए किस सूत्र का पालन करना चाहिए? दृश्य श्रव्य सामग्री में तो मूर्त से अमूर्त की ओर, पहले मूर्त चीजों को दिखाइए, उससे वो सामग्री, उससे वो सीखेगा, फिर उसके बाद में उसको अमूर्त, उसको बगैर सामग्री के कल्पना करने दीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, मूर्त से अमूर्त। तिरासीवां क्वेश्चन है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना किसकी सिफारिश पर की गई थी? तो विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग है उसकी सिफारिश पर विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना की गई थी। तो इसका प्रश्न, इसका आंसर है आंसर सी हो जाएगा राइट इसका आंसर। चौरासीवां क्वेश्चन है, अगर एक उच्च प्राथमिक विद्यालय में कुल 130 विद्यार्थी नामांकित है तब सरकार द्वारा उस विद्यालय में कितने अध्याप-, अध्यापकों के स्वीकृति पद होने चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, 120 प्लस से अधिक छात्र है तो वहां पर 5 अध्यापक कार्यरत होना जरूरी है या स्वीकृत पद होना वहाँ पे जरूरी है। पिचासीवें क्वेश्चन है, बीबी जरीना का मकबरा कहाँ स्थित है? तो बीबी जो जरीना का मकबरा है वो कहाँ पे स्थित है? धौलपुर में स्थित है। राइट आंसर सी हो जाएगा। छियासीवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव जालोर जिले का शुभंकर रहा है? तो कौन सा इसका राइट आंसर हो जाएगा? भालू या रिंच, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। ऑपरेशन सर्द हवा का संबंधित है, ऑपरेशन सर्द हवा किससे संबंधित है? तो सुरक्षा, सीमा सुरक्षा बल के लिए एक ऑपरेशन चलाया गया था, ऑपरेशन सर्द हवा मिशन चलाया गया, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, सीमा सुरक्षा बल से संबंधित है। 88 क्वेश्चन देखते हैं, आरएसआईसी राजस्थान लघु उद्योग निगम लिमिटेड को, लिमिटेड को किस वर्ष पब्लिक लिमिटेड कंपनी का दर्जा दिया गया था? तो 1975 में दर्जा दिया गया था। राइट आंसर बी हो जाएगा। उन्यासीवां क्वेश्चन है, राजस्थान स्तर पर आरटीई अधिनियम 2009 द्वारा विनिर्दिष्ट छात्र शिक्षक अनुपात है, तो कितना अनुपात होगा? तीस अनुपात एक होगा। राइट आंसर बी। नब्बे क्वेश्चन है, द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के लेखक कौन है? तो इसके लेखक थे Woodrow Wilson. Right answer B हो जाएगा। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन है, choose the correct direct speech of the given sentence from the option that follow. The asked them if they were ready for the events. तो इसका जो राइट आंसर अपने को है वो बताना है। राइट आंसर इसका हो जाएगा option number C. She said to them dash oblique are you ready for the events. इसका राइट आंसर हो जाएगा। अपने को डायरेक्ट स्पीच बतानी थी तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। बानवे नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक पर्यावरण है? तो भौतिक पर्यावरण का है क्या है? गर्म करने पर पीटी तार का चमकना, ये क्या है? भौतिक परिवर्तन है। भौतिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन हमने देखा है कि भौतिक परिवर्तन वो होते हैं जिसमें परिवर्तन करने के बाद वापस वो अपनी मूल अवस्था में आ जाते हैं, और रासायनिक परिवर्तन वो होते हैं जो अपनी मूल अवस्था में नहीं आते हैं, नए उनको मूल अवस्था में हम ला पाते हैं। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, गर्म करने पर पीटी तार का चमकना। तिरानवे नंबर क्वेश्चन है, एटलस पर्वत कहाँ स्थित है? तो एटलस पर्वत हमने पढ़ा है कि अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंचा पर्वत पर्वत है, तो राइट आंसर हो जाएगा डी, अफ्रीका। चौरानवे नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है? तो पुस्तक है, पहाड़ है, गंग, लड़का है, गंगा जातिवाचक संज्ञा नहीं है। राइट आंसर हो जाएगा सी। और पिचानवे नंबर क्वेश्चन मैथ से संबंधित आया है, तीन सौ पिचानवे इंटू एक्स माइनस पिचहत्तर सौ पैंसठ, तब एक्स का मान क्या होगा? यहाँ पर हम एक्स, यहाँ पर चल एक्स का मान निकालना है, पचहत्तर सौ, सताईस सौ पचहत्तर को दूसरी तरफ ले आएंगे तो तीन सौ पचानवे एक्स बराबर सताईस सौ पचहत्तर हो जाएगा। फिर एक्स का मान निकालना है तो सताईस सौ पचहत्तर पर तीन सौ पचानवे का भाग दे देंगे तो आंसर आ जाएगा सात।
आंसर नंबर ए। छियानवे नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग उपपच्य अनुमापन या रिडॉक्स अभिक्रिया हम जिसे बोलते हैं प्राथमिक मापन के रूप में किया जाता है? तो कौन सा किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा D K two C R two O seven. सतानवे नंबर क्वेश्चन है, राज्य में संसदीय सचिव को शपथ है वो कौन दिलाता है? तो कौन दिलाता है? राज्य में लगभग किसी शपथ दिलाता है, चाहे सीएम हो कोई और हो, लगभग शपथ दिलाता है वो कौन दिलाता है? राज्यपाल दिलाता है। सिर्फ राज्यपाल को जो शपथ है वो दिलाता है मुख्यमंत्री, सॉरी राष्ट्रपति। बाकी सभी को राजस्थान के सभी जितने भी संसदीय सचिव है, सीएम है, उनको शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल दिलाता है। तो राइट आंसर हो जाए, सॉरी राज्य में संसदीय सचिव की शपथ कौन दिलाता है? इसकी शपथ दिलाता है मुख्यमंत्री, और मुख्यमंत्री को शपथ दिलाता है राज्यपाल। अठारहवें नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द छांटिए। शुद्ध शब्द के अभिगम्य, अभिज्ञ, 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 तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है, मैथ से संबंधित आया है, ए बी और सी डी दो समांतर रेखाएं बता रही हैं और कह रहे हैं एक्स का मान ज्ञात करो। ये क्वेश्चन मैंने देखा है बहुत बार कंपटीशन एग्जाम में आता है, कई बार पटवारी के एग्जाम में, पुलिस के एग्जाम में बहुत बार आया है ये क्वेश्चन, लगभग आता रहता है। रचनाओं से संबंधित क्वेश्चन होता है, इसमें थोड़ी सी रचना करने के बाद अपने को एक्स का मान निकालना है। तो अभी इस वीडियो में मैं आपको बता नहीं सकता, क्लास के अंदर आपको बिल्कुल बता सकते हैं कि इसको कैसे हल किया जाएगा। तो इसका जो आंसर, राइट आंसर वो हो जाएगा एक्स का मान हो जाएगा, वो हो जाएगा सौ डिग्री। सौ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में सकर्मक क्रिया नहीं है? तो रमा हंसती है, इस वाक्य में सकर्मक क्रिया नहीं है, राइट आंसर हो जाएगा सी। एक सौ एक नंबर क्वेश्चन है, मीराबाई का जन्म कहाँ हुआ था? सभी जानते हैं नागौर में हुआ था। कहाँ पर? कुड़की में हुआ था। तो राइट आंसर बी हो जाएगा। एक सौ दो नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन राजस्थान से पहले व्यक्ति थे जिन्होंने मूल संविधान पर हस्ताक्षर किए थे? तो कौन थे? बलवंत सिंह मेहता थे। राइट आंसर ए हो जाएगा। एक सौ तीन नंबर क्वेश्चन है, सीता खाना खाकर जयपुर जाएगी वाक्य में कौन सी क्रिया है? तो कौन सी क्रिया है? पूर्वकालिक क्रिया है। राइट आंसर डी हो जाएगा। एक सौ चार नंबर क्वेश्चन में आपको पैसिव वॉइस बतानी है, तो इसमें राइट पैसिव वॉइस कौन सी है? तो right passive voice option number A हो जाएगी, the work had not been done by him. एक सौ पाँच नंबर क्वेश्चन है, गोविंद ने राम को जगवाया वाक्य में क्रिया, क्रिया का कौन सा रूप है? कौन सा रूप होगा? डी आंसर इसका होगा, प्रेरणादायक एक रूप है ये।
एक सौ छः नंबर क्वेश्चन है, वायवीय श्वसन के दौरान ग्लूकोज के विघटन को निम्न में से किस रेखाचित्र में सही से दर्शाया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, ग्लूकोज, फिर पायरुविक अम्ल, उसके बाद में सी ओ टू, ग्लूकोज से पायरुविक अम्ल और उसके बाद में सी ओ टू प्लस जल बनता है। तो ये वायविक श्वसन प्रक्रिया है जो राइट है, आंसर नंबर सी हो जाएगा इसका। एक सौ सात नंबर क्वेश्चन है, मैथ्स का क्वेश्चन है, सेम अभी जो हमने पीछे वाला क्वेश्चन किया सेम वैसे ही क्वेश्चन है। यहाँ पर हमारे पास तीन एक्स माइनस बीस डिग्री है, ये आमने सामने के शीर्ष में कोण बराबर होते हैं और, और दोनों आमने सामने कोण इनका संगत कोण इनका योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो दोनों तीन एक्स माइनस बीस डिग्री और दो एक्स माइनस ही होगा शायद यहाँ पे दस डिग्री है, इन दोनों का जो योग है वो किसका होगा, एक सौ अस्सी के बराबर होगा। तो लगभग ये इनका योग करेंगे तो तीन एक्स और दो एक्स पाँच एक्स माइनस तीस हो जाएगा, बराबर आ जाएगा एक सौ अस्सी। तो यहाँ पर हम एक्स समीकरण को हल करके एक्स का मान निकालेंगे तो एक्स का मान आएगा कितना अपना बयालीस डिग्री आ जाएगा। एक सौ आठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। एक सौ आठ नंबर क्वेश्चन इंग्लिश का है। Choose the correct form of the verb from the given option to fill in the blank. तो खाली स्थान में भरना है अपने को, इस टाइम भी खाली स्थान भरना है, क्या आएगा लेफ्ट, राइट आंसर हो जाएगा सी। एक सौ नौ नंबर क्वेश्चन है, choose the correct meaning of the phrasal verb from the option that follow. तो फ्रेजल वर्ब से संबंधित क्वेश्चन है, एक वाक्य में आंसर देना है। The thief held back the detail of the robbery. तो इसको शॉर्टकट में क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं कॉन्फ्लिक्ट। राइट आंसर हो जाएगा इसका सी। एक सौ दस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा संगठन राजस्थान राज्य के कारीगरों को उनके उत्पादन के विपणन की सुविधा प्रदान करता है? तो राइट आंसर है राजसिको। एक सौ ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, यदि किसी पिंड पर कार्यरत बल शून्य है तो उसका संवेग क्या होगा? तो उसका संवेग वो क्या रहेगा, नियत रहेगा। जब पिंड पर बल ही नहीं, नहीं लगेगा तो वो गत, वो पिंड गति ही नहीं करेगा तो संवेग उसका क्या रहेगा, नियत ही रहेगा। एक सौ, एक सौ बारह नंबर क्वेश्चन है, अस्सी के निकटतम अभाज्य संख्या कौन सी है? तो अस्सी के जो निकटतम अभाज्य संख्या है वो कौन सी हो जाएगी, उन्यासी हो जाएगी। अभाज्य संख्या का मतलब हो गया ऐसी संख्या जिस पर एक और स्वयं के अलावा किसी भी संख्या का भाग नहीं जाता है, वो एक अभाज्य संख्या होती है। तो उन्यासी पर एक और उन्यासी के अलावा किसी का भाग नहीं जाता है। तिहत्तर पे जाता है, इक्यासी पे किसी का जाता है, तिरासी पे जाता है, बाकी उन्यासी पे किसी का भाग नहीं जाता है। एक सौ तेरह नंबर क्वेश्चन है, choose the correct meaning of the underlines item from the option that follow, please get to point, don't beat around the bush. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा C, avoid talking about what is important.
114 नंबर क्वेश्चन है, रुधिर में उपस्थित प्रतिस्कंद जो कि प्रोथ्रोम्बिन के संक्रियण को रोकता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हिपेरिन, ए नंबर आंसर। 115 नंबर क्वेश्चन, रेखीय युग्म के कोणों का योग होता है। रेखीय युग्म के कोणों का योग हम जानते हैं, जो रेखीय कोण रेखा होती है उस रेखा पे जो कोण बनता है, कोण का जो पूरा युग्म बनता है उसका योग कितना होता है, 180 डिग्री हो सकता है। लेकिन इस क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, इसमें युग्म की बात की है। वैसे रेखीय कोण होता है वो एक सौ एक सौ अस्सी डिग्री का होता है, लेकिन ये कह रहा है कि रेखीय युग्म के कोणों का योग, तो रेखीय युग्म का कोण का मतलब हो गया उस रेखा के ऊपर वाला पूरा वाला हिस्सा और नीचे वाला पूरा हिस्सा, मतलब कुल मिला के एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, तीन सौ साठ डिग्री भी इसका आंसर हो सकता है। अभी मैंने इसका आंसर 180 डिग्री लिया है, इसका 160 डिग्री भी हो सकता है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा एक, इसकी लैंग्वेज से थोड़ा सा लग रहा है कि ये युग्म का पूछ रहा है, 180 डिग्री ये भी लग रहा है, तो ये आंसर थोड़े सस्पेंस के अंदर है। अभी हम 180 डिग्री लेके चल रहे हैं। 116 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वर्गात्मक एवं युगपत समीकरणों को हल करने में उपयुक्त शिक्षण सहायक सामग्री है, तो कौन सी है? ग्राफ। राइट आंसर हो जाएगा सी। 117 नंबर क्वेश्चन, आपकी कक्षा के कुछ विद्यार्थियों का गणित के प्रति नकारात्मक दृष्टिकोण आप इसे दूर करने के लिए क्या करेंगे? तो शिक्षण विधियों में क्या करेंगे? सुधार करेंगे। राइट आंसर हो जाएगा ए। 118 नंबर क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी सामाजिक परिस्थिति मानव जीवन को प्रभावित करती है? कौन सी करती है? शासन व्यवस्था। शासन व्यवस्था मानव जीवन को क्या करती है? सामाजिक परिस्थिति है जो मानव जीवन को प्रभावित करती है। आगे देखते हैं 119 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, इंग्लिश का क्वेश्चन है, choose the correct option, right answer बताना है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। 120 नंबर क्वेश्चन है, चित्रों को आवश्यकता अनुसार बोर्ड पर चिपकाकर कक्षा कक्ष में प्रदर्शित किया जाता है, इस बोर्ड को क्या कहा जाता है? इस बोर्ड को कहा जाता है फ्लालेन बोर्ड। 121 नंबर क्वेश्चन है, जिस परीक्षा में सभी प्रश्नों का स्तर एक समान हो तो उसमें निम्न में से किस गुण का अभाव रहता है? कौन सा रहता है? विभेदा विभेद विभेदकारिता का अभाव रहता है, क्योंकि जब प्रश्न सभी एक स्तर के रहेंगे तो विभेद नहीं कर पाएंगे, एक समान प्रकार के क्वेश्चन वो रह जाएंगे, तो विभेद का क्या रहेगा? अभाव रहेगा। तो राइट आंसर हो जाएगा डी। 122 नंबर क्वेश्चन है, स्पीच मस्ट प्रेशर्ड, तो इसका जो राइट आंसर वो हो जाएगा रीडिंग एंड राइटिंग। 123 नंबर क्वेश्चन है, विद्यार्थियों के अधिगम के कमजोर क्षेत्रों की पहचान करने के लिए किस प्रकार का परीक्षण सहायक होता है? तो कौन सा प्रकार का होता है? निदानात्मक जो परीक्षण होता है वो सहायक होता है। ए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका। 124 नंबर क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा प्रकरण परिचर्य विधि द्वारा पढ़ने हेतु उपयुक्त नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा डी, सौरमंडल। 125 नंबर क्वेश्चन, ड्रेकोली विधि कौन से विद्यार्थियों के लिए प्रयोग में ली जाती है? तो ड्रेकोलो जो विधि है वो मानसिक विकार मंद बुद्धि के जो विद्यार्थी होते हैं उनके लिए प्रयोग की जाती है। तो राइट आंसर हो जाएगा बी।
एक सौ छब्बीस नंबर क्वेश्चन, यद्यपि विज्ञान शिक्षक किसी भी प्रकरण को सीधा नहीं समझता है, फिर भी परीक्षा उपागम में शिक्षक को एक मुख्य भूमिका निभानी होती है। परीक्षा उपागम में विज्ञान शिक्षकों को क्या भूमिका निभानी होती है? तो राइट आंसर हो जाएगा सी, सहजकर्ता एवं अभिप्रेरक की भूमिका निभानी होती है। एक सौ सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन सा कागज फ्लेलन बोर्ड के पीछे चिपका रहता है? कौन सा चिपका रहता है? खोखता जो कागज कागज होता है वो चिपका रहता है। जब स्कूल में आप देखोगे जो कई बार नोटिस लगा होता है बोर्ड के ऊपर चिपकाया जाता है एक पिन के माध्यम से बोर्ड होता है, उसके जो पीछे जो कागज़ होता है वो खोखता कागज़ से लगा रहता है, उस बोर्ड को फ्लेनन बोर्ड कहते हैं। एक सौ अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, which one the following method is is useful at the lower secondary stage. Lower secondary stage के लिए कौन सा जो मेथड है वो यूज करना चाहिए ताकि वो अधिगम प्राप्त करे? तो राइट आंसर हो जाएगा डी, डायरेक्ट मेथड। उनको आमने सामने डायरेक्ट ही पढ़ाएंगे तभी वो ज़्यादा कारगर होगा। ऑडियो वीडियो इनके विजुअल के द्वारा अगर उनको पढ़ाएंगे तो उनको अच्छा कारगर नहीं होगा। एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन है, which one the applicable of the communicative language teaching C L T. इसका राइट आंसर हमारे पास है D, it develops from creative skill in students. आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ तीस, एक परीक्षक बोर्ड परीक्षा में निबंधात्मक प्रश्नों की जांच हेतु अंकन योजना की उपयोग करता है। परीक्षक छात्र द्वारा दिया गया उत्तर की विशेषताओं की तुलना अंकन कुंजी में दिए गए उत्तर की विशेषताओं से करने के बाद अंक प्रदान करता है। परीक्षक द्वारा यह मापन की कौन सी विधि है? तो ये कौन सी विधि है? ग्रेडिंग विधि है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक सौ इकतीस नंबर क्वेश्चन, विद्यालय पाठ्यक्रम के विषयों के शिक्षण एवं अधिगम में खोज उपागम के उपयोग को लोकप्रिय बनाने का श्रेय किसको जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा बी, एच ई आर्मस्ट्रॉन्ग को। एक सौ बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन रचनावाद उपागम के संदर्भ में सही नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, रचनावाद में ज्ञानार्जन की प्रक्रिया के स्थान पर उसके उससे प्राप्त परिणामों को सीधे विद्यार्थियों के मस्तिष्क में भरने का प्रयास किया जाता है, ये गलत है। एक सौ तैंतीस नंबर, एक सौ तैंतीस नंबर क्वेश्चन, वाचन के विश्लेषणात्मक विधि में निम्नलिखित में से कौन सी विधि असंगत है? तो कौन सी विधि असंगत है? कहानी विधि है वो असंगत है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक सौ चौंतीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी श्रव्य सहायक सामग्री नहीं है? ग्रामोफोन है, टेप रिकॉर्डर है, रेडियो है, एपिडास्कोप है वो श्रव्य सामग्री नहीं है, वो एक वीडियो, वीडियो की तरह है, वो एक दिखाया जाता है, शो किया जाता है क्लिप के अंदर। तो राइट आंसर हो जाएगा डी। 135 number question, which one the following is not characteristic of the criticism test. इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, इफेक्टिवनेस। 136 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण भाटिया बैटरी प्रदर्शन परीक्षण का भाग नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा सी, वस्तु समनुक्रम परीक्षण। 137 नंबर क्वेश्चन, रिधिमा ध्यान की कमी से पीड़ित है और वह शिशु जिसे व्यवहार को प्रत्यावर्तित करती है, यह समायोजन तंत्र है, किससे संबंधित है? प्रतिगमन से संबंधित है। राइट आंसर ए हो जाएगा। 138 नंबर क्वेश्चन, जन्म के समय एक नवजात का सिर अपने शरीर की कुल लंबाई का कितना प्रतिशत होता है? तो 25% होता है, 1/4, एक बटे चौथा हिस्सा होता है। राइट आंसर बी हो जाएगा। 139 नंबर क्वेश्चन, आईईपी का पूर्ण रूप है, आईईपी का पूरा नाम क्या होता है? तो आईईपी का पूरा नाम होता है individual education programme. Right answer C हो जाएगा। 140 नंबर क्वेश्चन, व्यक्तित्व वह विशेषता है जिसके आधार पर विशेष परिस्थिति में व्यक्ति के व्यवहार का अनुमान लगाया जाता है। किस, किसने व्याख्यारित किया था या किसने व्याख्या की थी? तो राइट आंसर हो जाएगा बी, केटल ने। 141 नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा जोड़ा सही है? कोहलर ने चिंपांजी का परीक्षण किया, बिल्कुल सही है। स्किनर ने चूहे पे प्रयोग किया, बिल्कुल सही है। थॉर्नडाइक ने बिल्ली पे प्रयोग किया था, बिल्कुल सही है। पावलक ने कबूतर पे प्रयोग किया, ये गलत है। पावलक ने किस पे परीक्षण किया था? कुत्ते पे परीक्षण किया था। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका सी। 142 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा वाक्य शैक्षणिक मनोविज्ञान की प्रकृति के लिए सही नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यह सकारात्मक विज्ञान की जगह एक नियामक विज्ञान है। 143 नंबर क्वेश्चन, बच्चों में व्यक्तित्व भिन्नता के क्या कारण हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा सी, वंशानुक्रम और वातावरण। बच्चे जो वातावरण और वंशानुक्रम से सब, सब कुछ सीखते हैं, एक तो अपने वंश से पूर्वजों से प्राप्त करते हैं और एक वातावरण से प्राप्त करते हैं, वो दोनों चीज़ें होती है वो व्यक्तियों में भिन्नताएं अलग-अलग भिन्नताएं उत्पन्न करती है। 144 नंबर क्वेश्चन है, एक शिक्षक ने देखा कि रानी को सही वर्तनी लिखने में परेशानी है, बड़े व छोटे अक्षरों का भेद नहीं कर पाती है, वह अक्षर बनाने में परेशानी आती है, उसे कौन सी विकलांगता है? तो कौन सी विकलांगता है? Dysgraphia, option number B. 145 number question, किसके अनुसार?